नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर राजिश लोदी और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं आईपोन 13 प्रो मैक्स के बैक कवर की यह दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे कि आफलाइन और आउनलाइन हम कोई प्रोड़क्ट लेते हैं तो उसमें कितना डिफ्रेंट आता है रेट का तो इसी टॉपिक पर बात करेंगे और आईपोन 13 प्रो मैक्स के बैक कवर का जो है अनबॉक्सिंग करेंगे और इसका रिव्यू देने वाले हैं तो हमारे हाथ में है आईपोन 13 प्रो मैक्स का ये बैक कवर अब दोस्तों इस बैक कवर की खास बात यह है कि यही सेम प्रोड़क्ट हमें फेस्बुक पर ऑनलाइन एक हजार रोपय का जो है इसका अमर्पी दिखाया जा रहा था लेकिन दोस्तों हमने दिल्ली के चांदनी चौक मार्किट से इ लोगने से ज्यादा रेट का डिफरेंस है क्वालिटी आपको चेक कराने वाले हैं तो यहां से इसको ओपन करेंगे दोस्तों यह जो प्रोड़क्ट है हमने ऑफलाइन मार्किट से लिया है इसलिए जो है इसकी जो है पॉलेथीन में पैक होके नहीं आया है यह सिर्फ नॉ है साइड में आप देखेंगे आप फिनिस दिए है और बटन्स की बात करेंगे तो काफी जादा बड़ीए क्वालिटी के बटन्स लग रहा है यहां पर पूरा जो है ग्लास बेक दिया हुआ है साइड में बात करें साइड में भी जो कट आउट दिये हैं काफी बड़िया दिये हैं पीछे स्पिकर के लिए कितना बड़िया डिजाइन दिया हुआ है और यह एपल का लोगो अंदर प्रोटेक्शन के लिए रवर दिया हुआ है जिससे कि आपका फॉन का ग्लास प्रोटेक्ट रहे तो दोस्तों यह जो प्रोड़क्ट है मात्र हमने लिया है ऑफलाइन मार्केट से 250 रुपए में यही सेम प्रोड़क्ट जो है फेस्बुक पर बैचा जा रहा है एक हजार कोई और चीज तो आप जो है ऑफलाइन मार्केट में जरूर ट्राय करें अगर नहीं मिलता है ऐसा कोई प्रोड़क्ट है तो आप उनलाइन भी ले सकते हैं तो इस वीडियो को बनाने का मकसर सिर्फ इतना था कि ओनलाइन और ऑफलाइन रेट में कितना जादा जो है डिफ लगता है प्रोड़क्टक को पर्चेस करने में जो है और जो है कोई पने पैसो से प्रड़्क्ट को पर्चेस करते हैं और आप लोगों के लिए जो है उसका डिटेल में रिब्वी देते हैं तो आपसे इतना रिक्वेस्ट स्थ है कि लिवारे टो 커피 करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब रुरुटरु